दोस्तों, अतुल लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग आज 26 अप्रैल 2022 को अभी कुछ ही देर पहले हुई है और इस मीटिंग में Q4 के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ फाइनल Dividend को भी रेकमेंड कर दिया गया है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने पच्चीस रुपये प्रति इक्विटी शेयर का फाइनल Dividend रिकमेंड किया है और इस Dividend की अप्रूवल शेयर होल्डर से एजीएम में ली जाएगी, जो 29 जुलाई 2022 को होगी। इस शेयर का करंट मार्केट प्राइस नौ हज़ार चार सौ तीस रुपये के आसपास है। तो अगर हम लोग इस Dividend को इस प्राइस से कंपेयर करें तो ये Dividend 0.26% है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Quarter four में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन एक हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़ बयालीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़ इकतीस लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये एक हज़ार एक सौ पंद्रह करोड़ तिरानवे लाख था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बाईस परसेंट की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये zero point seven two percent गिरा है। क्यू फोर में इस कंपनी का टोटल इनकम एक हज़ार तीन सौ बिरानवे करोड़ चौंसठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार तीन सौ तिरासी करोड़ अड़तीस लाख था और प्रीवियस ईयर के क्यू फोर में ये एक हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ छप्पन लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग तेईस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये zero point six seven percent बढ़ा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ने की वजह है इस कंपनी में अदर इनकम में ग्रोथ हुआ है। क्यू फोर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स एक सौ इक्यासी करोड़ उनासी लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये दो सौ नौ करोड़ पंचानवे लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये दो सौ छत्तीस करोड़ बारह लाख था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर तेईस परसेंट की गिरावट है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग तेरह परसेंट गिरा है। क्यू फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट एक सौ छत्तीस करोड़ छप्पन लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ छप्पन करोड़ इक्यानवे लाख था और प्रीवियस ईयर के क्यू फोर में ये एक सौ छिहत्तर करोड़ सड़सठ लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तेईस परसेंट की गिरावट है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग तेरह परसेंट गिरा है। क्वार्टर फोर में अर्निंग पर शेयर छियालीस रुपये पाँच पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये बावन रुपये तिरपन पैसा था और प्रीवियस ईयर के क्यू फोर में ये उनसठ रुपये चार पैसे था। तो अर्निंग पर शेयर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बाईस परसेंट की गिरावट है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये लगभग बारह परसेंट गिरा है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन पंद्रह परसेंट के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये अट्ठारह परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये लगभग तेईस परसेंट था। तो आप देखिए ऑपरेटिंग मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर दबाव दिख रहा है।
क्वार्टर फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट मार्जिन 10% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 11.4% था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 15.8% था। तो नेट प्रॉफिट मार्जिन में भी ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर दबाव है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी का रिजल्ट अच्छा नहीं है। अब चलिए हम लोग इस शेयर के प्राइस चार्ट को देखते हैं। आप देखिए, ये इस शेयर का डेली प्राइस चार्ट है और इस शेयर का करंट मार्केट प्राइस नौ हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास है। इस कंपनी के क्वार्टर फोर के अच्छे रिजल्ट पोस्ट नहीं करने की वजह से ये शेयर थोड़े दबाव में है और ये शेयर पाँच परसेंट गिर चुका है। अब जो मुझे इस शेयर का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है वो है अट्ठासी सौ रुपये के आसपास। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अट्ठासी सौ रुपये के आसपास इस शेयर को एक सपोर्ट लेना चाहिए, लेकिन अगर अट्ठासी सौ के सपोर्ट को ये शेयर तोड़ देता है तो हो सकता है कि इसमें और भी गिरावट हो। इस शेयर में मेरी कोई भी बाई या सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। ये वीडियो प्योरली एजुकेशनल पर्पज़ से बनाया गया है। आप अपने डिसीजन से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।